हेलो एवरीवन, आज है 24 जून और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं NBCC India के बारे में। देखिए, सरकारी कंपनी है ये, कंस्ट्रक्शन सेक्टर से जुड़ी हुई कंपनी है और पिछले कुछ दिनों से लगातार एक डाउनवर्ड ट्रेजेक्टरी ये शो कर रहा है। कल यहाँ पर देखें तो 2% की गिरावट थी, बाजार भी खुद गिरावट के मूड में था, 39 रुपीज़ पे ट्रेड कर रहा है। वीडियो में बातचीत करेंगे कि सपोर्ट कहाँ पर है और रेजिस्टेंस कहाँ पर है। देखिए, वीडियो को शुरू करो उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो NBCC India 39 रुपीज़ का शेयर, 2% की गिरावट थी। एक महीने में अगर आप देखो तो गिरावट 7% की है। और अगर हम देखें तो 43 रुपीज़ का जो इसने हाई बनाया था उसके बाद अगर हम देखें तो लगातार एक डाउनवर्ड ट्रेजेक्टरी ये शो कर रहा है और अभी ये 39 पे ट्रेड कर रहा है और एक महीने के सबसे लोवेस्ट प्राइस पर है। पिछले एक साल की अगर हम बात करें तो अभी भी 38-39% का ग्रोथ ज़रूर है। लेकिन अगर आप चैनल को रेगुलर फॉलो करते हो तो इससे पहले भी जब मैंने इसके ऊपर वीडियो बनाए थे, मैंने एक चीज़ कही थी कि मैं इसको खरीद के कभी भी भूलूंगा नहीं। ठीक है, ये वो कंपनी नहीं है जिसको आप खरीद के भूल जाए और ये सोचे कि मेरा पैसा बन जाएगा। ये वो कंपनी है जहां पर आपको स्विंग ट्रेड करना है। यहाँ पर जब भी ये 40 से 45 के रेंज में जाएगा, रेजिस्टेंस बैठा है, इसको नीचे की तरफ फेंक देगा। जब भी ये 30 से 35 के रेंज में जाएगा, एक सपोर्ट ज़रूर है, बाय बैक वहाँ से आपको दोबारा मतलब जो खरीदारी है वो, वो वहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी। अब देखिए, इससे पहले भी ये 30 रुपये तक गया था, बड़ी रफ्तार इसने दिखाई थी, 40 रुपये से ऊपर गया, वापस गिर गया, वापस आया था 34 पे, 30 से 35 के रेंज में, फिर वापस तेज़ी दिखाई, वापस 40 से ऊपर गया, वापस नीचे फेंक दिया इसको। और आप देख सकते हैं कि वापस ये नीचे की तरफ आया, वापस बड़ी रफ्तार आई और फिर से अभी वापस करेक्शन चल रहा है और शायद करेक्शन थोड़ा सा और लंबा भी चल सकता है यहाँ पर। और जो बाई यहाँ पर मतलब जो बाइंग है वो शायद दोबारा जो है वो 30 से 35 रुपए की रेंज में आपको देखने को मिल सकती है। यहाँ पर आप 5 साल का भी ग्राफ देख लोगे तो आपको ग्राफ यही आपको चीज़ दिखाएगा। लगातार बड़ी गिरावट आई, बड़ी रफ्तार पकड़ी थी, वापस बड़ी गिरावट आई, बड़ी रफ्तार पकड़ी, तो ये ट्रेंड अभी के लिए तो चल रहा है। यहाँ पर अगर बात करी जाए तो वॉल्यूम्स भी यहाँ पर देखें तो ठीक ठाक है, 40 लाख के आसपास के वॉल्यूम ट्रेड होते हमें नज़र आए थे फ्राइडे को। और तो और अगर हम बात करने जाए इस छोटी सी सरकारी कंपनी में तो बेचने की सलाह कोई नहीं दे रहा, हर कोई कह रहा है खरीदारी करो। यहाँ पर 100% लोग according to money control user. यहाँ पर अगर हम देखेंगे कंपनी के डिविडेंड की तरफ तो हाँ, डिविडेंड ये पे कर रहा है। पिछले साल इसने 50 पैसे का पे किया, तो हर साल ये सितंबर नवंबर में पे करता है, तो इस बार भी शायद सितंबर में ही पे करेगा और ज़्यादा एक्सपेक्टेड नहीं है, 40-45 पैसे के आसपास का शायद पे कर सकता है इस साल। और जहाँ तक बात करें इनके रेवेन्यू की तो देखो पहले ये गिर रहा था, 2019 से लेकर 2021 तक ये गिरता रहा, लेकिन 22 से एक ट्रेंड रिवर्सल आया। यहाँ पर 6,832 करोड़ के रेवेन्यू बढ़ के 7,690 करोड़ पर गए और 2023 में ये और बढ़कर 8,755 करोड़, मतलब तेज़ी देखने को मिली ज़रूर। जहाँ तक बात करें प्रॉफिट्स की, तो प्रॉफिट में अगर आप देखोगे तो पहले गिरे थे कोविड में 100 करोड़ पे चले गए, लेकिन उसके बाद 2021 में देखें तो 236 करोड़, 22 में देखें तो भी 236 करोड़, 23 में देखें तो हाँ तब थोड़े से बड़े हैं 277, 277 करोड़ के आसपास के इनके प्रॉफिट्स देखने को मिल रहे हैं। अगर हम क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी इसको एनालाइज करेंगे तो भैया बहुत अच्छी रफ्तार आई है लास्ट क्वार्टर में। अगर आप देखो यहाँ पर सेम चीज़ प्रॉफिट को लेकर देखें तो प्रॉफिट भी पिछले तीन क्वार्टर के अच्छे हैं। स्पेसिफिकली लास्ट क्वार्टर में 108 करोड़ का मुनाफा कमाया, जो कि इससे पहले के चार क्वार्टर के मुकाबले बहुत ही शानदार है। NBCC India के बारे में अगर हम देखें तो भैया इसका जो पी रेशियो 27 का है, सेक्टर पी 40 का है, सस्ता कह सकते हो आप इसको, लेकिन फिर भी कोई एनालिस्ट खरीदारी करने की यहाँ पर बात नहीं है, क्योंकि देखो रिस्की तो है ये। शेयर होल्डिंग के बारे में अगर हम बात करें तो प्रमोटर के पास 61.75% की होल्डिंग है। प्रमोटर कौन है? गवर्नमेंट है, सरकारी कंपनी है ये। 3.52% है म्यूचुअल फंड्स के पास, 7.11% है डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन के पास, 3.43% एफ आई लेकर बैठे हैं और रिटेल बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में है यहाँ पर। 24.19% की होल्डिंग है रिटेल और अदर, जिनमें से रिटेल इन्वेस्टर्स 20.35, 20%, साढ़े बीस परसेंट कह लो यहाँ पर रिटेल लेकर बैठे हैं अपनी होल्डिंग। तो देखिए ओवरऑल मैं कहूँगा कि NBCC India कंपनी ख़राब नहीं है, लेकिन खरीद के भूलने वाली भी नहीं है। ये, ये वो कंपनी है जहां पर आप स्विंग ट्रेड कर सकते हो, ये वो कंपनी नहीं है जिसको आप 10-12 साल के लिए अपने पोर्टफोलियो में होल्ड करो। तो मैं यही कहूँगा कि अभी अगर आप देखोगे तो जिस प्राइस पे ये ट्रेड कर रहा है बाइंग के लिए उतना अट्रैक्टिव तो नहीं है, लेकिन अगर यहाँ से ये 30 से 35 के रेंज में जाता है तो शायद ये अट्रैक्टिव हो जाएगा। वहाँ से एक बार फिर आपको बाइंग लौटती नज़र आएगी और वापस ये 40-45 के रेंज में जाएगा। एक रेजिस्टेंस वहाँ पर बैठा ज़रूर है और फिर वहाँ से गिरावट भी देखने को मिल जाती है, या फिर कह लो प्रॉफिट टेकिंग देखने को मिल जाती है। और पहली चीज़ है कि सरकारी कंपनी है, डूबेगी नहीं है। कई सारे सरकारी प्रोजेक्ट जो है वो एक कंपनी हैंडल करती नजर आएगी आने वाले दौर में भी। और सरकार भैया फोकस तो कर रही है, सरकार जो है कंस्ट्रक्शन पे, इंफ्रा पे स्पेंडिंग तो कर रही है, ठीक है, और अभी भी कर रही है, आगे भी करती हुई नज़र आने वाली है। तो यही कहूँगा आपसे कि है तो हल्का फुल्का प्रॉफिट टेकिंग लेने के मौके बन रहे हैं। और जहाँ तक बात है फ्रेश बाइंग की, मुझे लगता है कि 30 से 35 का जो रेंज है वहाँ पर आपकी नज़र होनी चाहिए। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करो, चैनल वगैरह पहली बार हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और NBCC India के बारे में आप क्या सोचते हैं, इसके अलावा कंस्ट्रक्शन सेक्टर की कौन सी कंपनी है जो आपके पोर्टफोलियो में है, वो भी आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं। Thank you.